नमस्कार दोस्तों, मैं राघव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल pharma Guru में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cetrizine Hydrochloride tablet के बारे में, लाइक इसके क्या क्या यूजेस हैं, साइड इफेक्ट क्या है, डोसेज फॉर्म क्या है और इसके लिए क्या क्या वार्निंग और प्रिकॉशंस हैं जो आपको पता होने चाहिए इसको यूज़ करने से पहले। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं cetrizine क्या होता है। cetrizine होता है एंटीहिस्टामिन। अब ये करता क्या है, हमारी बॉडी के अंदर जो हिस्टामिन नेचुरल सब्सटेंस होता है उसको रिड्यूस करता है। हिस्टामिन कॉज करता है sneezing, itching, watery eyes, runny nose, और ये उन लक्षणों को ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं cetrizine के यूजेस के बारे में। ये जनरली एलर्जिक कंडीशंस में दिया जाता है, जैसे कि स्नीजिंग हो गया, मतलब छींकें आती हैं तो वहाँ पे ये दिया जाता है। नाक बहना या रनी नोज़ भी आप कह सकते हैं, नाक में से पानी आना तो वहाँ पे भी ये दिया जाता है। इची और वाटरी आइज, आंखों में से पानी आना तो वहाँ पे भी होता है। गले में खराश या गले में खिचखिच टाइप का रहता है तो वहाँ पे भी ये यूज़ किया जाता है। दोस्तों cetrizine हाइड्रोक्लोराइड होता है, ये स्किन एलर्जिक कंडीशन में भी दिया जाता है, जैसे कि खुजली हो जाती है, समटाइम रैशेज़ हो जाते हैं स्किन के ऊपर, तो ये वहाँ पे भी दिया जाता है। आपने देखा होगा कभी-कभी फूड से भी एलर्जी हो जाती है, तो ये एज अ प्रिकॉशंस वहाँ पे भी यूज़ किया जाता है दवाइयों के साथ में। और दोस्तों cetrizine वहाँ पर भी यूज़ होता है, जैसे इंसेक्ट बाइट कर लेते हैं, जैसे मधुमक्खी, ततैया, तो वहाँ सूजन और स्वेलिंग हो जाती है, लाल पड़ जाता है, तो ये वहाँ पे भी यूज़फुल होता है। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं cetrizine को किस तरह से लेना चाहिए डेली बेसिस पे। दोस्तों ये तीन स्ट्रेंथ में आती है, 2.5, 5 एंड 10 mg tablet form के अंदर। और इसका जो डोसेज फॉर्म है दोस्तों वो डेली का होता है, वैसे तो 1 tablet daily at night time, because ये ड्राउजीनेस कॉज करता है। लेकिन मैं फिर भी आपको सजेस्ट करूँगा आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि इसकी डोज और स्ट्रेंथ आपकी सिचुएशन या कंडीशन पर डिपेंड करेगी, तो वो आपको अच्छे से बता पाएंगे आपको कौन सी स्ट्रेंथ लेनी चाहिए और कितनी डोज लेनी चाहिए। दोस्तों cetrizine है, ये newer second generation antihistamine है, जो फर्स्ट जनरेशन के कंपैरेटिव थे, ये बहुत कम साइड इफ़ेक्ट्स कॉज करता है। तो दोस्तों जो इसका मेजर साइड इफ़ेक्ट है वो यही है, इसको खाने के बाद समटाइम नींद आती है, झपकी लग जाती है, मतलब बंदे को पता नहीं रहता, ड्राई माउथ हो जाता है, स्टमक पेन हो सकता है, एक्सेसिव टायर्डनेस हो सकती है। लेकिन जो सबसे मेजर है वो है नींद आना या ड्राउजीनेस। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके क्या क्या प्रिकॉशंस एंड वार्निंग्स हैं।
जो आपको इसको यूज़ करने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले नंबर पे आता है, आप अगर मशीनरी पे काम करते हैं तो आप अपने काम पे जाने से पहले इसे ना लें, क्योंकि आप ड्राउजीनेस कॉज करता है तो ये वहाँ पे हार्मफुल भी हो सकता है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं या फिर ब्रेस्ट फीडिंग है, आप अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है इसको लेने से पहले। तीसरे नंबर पे है, आप ड्राइविंग कर रहे हैं या फिर बाइक पे निकल रहे हैं तो ड्राइव पे या फिर ड्राइव पे निकलने से पहले भी आप इसको ना लें। या फिर अगर आपके लीवर या किडनी में दिक्कत है या कोई भी डिजीज़ है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर।
तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं ये cetrizine tablet है किस किस ब्रांड नेम या फिर आपको मार्केट में किस किस नाम से मिल जाएगा। सबसे पहला दोस्तों है okacet, ये सिप्ला का है अपना। cetzin है, ये भी आपको आसानी से मिल जाता है। zyrtec है, ये भी आपको आसानी से मिल जाता है। एलरिड है, ये भी आपको आसानी से मिल जाता है। लेकिन आप जब भी मेडिकल स्टोर पे जाते हैं लेने तो उसको एक तो आप cetrizine हाइड्रोक्लोराइड कह देंगे, दैट इज़ सफिशिएंट. उसको स्ट्रेंथ कंफर्म करा दें कि आपको कितनी एमजी में चाहिए, 2.5, 5 और 10 एमजी में।
थैंक यू दोस्तों फॉर वॉचिंग आवर वीडियो. अगर आपका फिर भी कोई डाउट है माइंड में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।